नमस्कार दोस्तों आप देखने हैं टेकनिकल सागर यूट्यूब चैनल मेरा नाम है अभीशेक सागर और मैं सबसे पसंदीद एपिसोड लेका हैं वह आपका जिसका नाम है टेकनोलोजी फैक्ट्स और आज हम बात करने वाले हैं मोबाइल फोन के बारे में मोबाइल फोन के कुछ मज़ेदार फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे ऐसी कुछ बातें जो शायद आपको पहले नहीं पता होंगी गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के हिसाब से अगर दुनिया का कोई टफेस्ट फोन है तो वह है सोनीम एक्सपी तेतिस सो फोर्स यह 84 ड्रॉब भी जहेल गया था मतलब अभी तक जितने भी फोन पठके गया है उसमें से एक्सपी जो 3300 है सोनीम का वो सबसे ज़्यादा टफ साबित हुआ है देखें टीनेजर्स आजकल मुबाइल फोन का इस्तिमाल क्यों करते हैं आजकल मुबाइल फोन का ज़्याद तर इस्तिमाल या तो गेम्स खेलने के लिए होता है या तो सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए होता है पूरी दुनिया में एक सर्वे क मेक्सिको जगा किस चीज के लिए फेमस है आप जानते होंगे फिल्मों में भी या वैसे भी सुनते होंगे कि ड्रग माफिया वहां पर बहुत ज्यादा रहते हैं ड्रग्स का इलीगल ड्रग्स का कारोबार मेक्सिको में ज्यादा तर देखा जाता है और यह जगा उन चीजो का एक मोबाइल नेटवर्क डेवलप कर सके सोचो वो लोगों को अगवा कर रहे हैं ताकि उनके लिए अलग एक मोबाइल नेटवर्क बनाया जा सके उस सॉंग को प्ले किया जिससे सुनने के बाद सारे भेडिये भाग गए और उसकी जान बच गई तो एक मोबाइल फोन ने उस लड़के की जान 2011 में बचा ली एपल के को फाउंडर स्टीव वोजनेक का पहला नंबर था 8888888888 कितना आसान है याद करने के लिए लेकिन उनके लिए किसी काम का नहीं था क्यूं क्यूंकि जो मोबाइल फोन ज्यादा घरों में आये तो वो बच्चे मोबाइल फोन से खेलते रहते थे वो 8888 दबाते रहते थे और उनको कॉल लग जाती थी इसी साबसे वो दिन में 100 से भी ज्यादा ब्लैंक कॉल या रॉंग नंबर उनको आते रहते थे इसलिए उन्होंने वह अपना नंबर चेंज कर दिया मेरा नंबर बहुत टिफिकल्ट है लेकिन फिर भी ट्रस्ट में मुझे बहुत सा इंटरनाशनल एमर्जनसी नंबर है जिस पर आगर आप कॉल करते हैं तो आपकी लोकल एमर्जनसी सर्विसे से आपको कनेक्ट कर देगा ये बात बहुत लोग नहीं जानते थे 100 नंबर 101, 102 के बारे में तो हम सभी जानते हैं लेकिन 112 के बारे में आप नहीं जानते होंगे या आपकी जो भी local emergency services है वहाँ से आपको connect कर देगा और इसके लिए mobile phone में sim होना भी ज़रूरी नहीं है बिना sim के भी call लग जाती है क्या आपको पता है कि अगर aircraft में या जो आप aeroplane में सफर करते हैं वहाँ पर अगर आप phone यूज करेंगे तो वो उसके equipment में को interference नहीं करेगा लोग बोलते हैं कि जब flight में जाते हूँ मैं भी गया था तो जो air hostess होती है वो बोलती है अपने phone को आप या तो flight mode पे लगा दीजिए या तो अपने phone को आप off कर दीजिए अब इसके पीछे क्या logic है मैं आपको बताता हूँ aeroplane के जो equipment होते हैं payloads होते हैं उनमें interference वो नहीं create करता लेकिन इसके पीछे federal communication जो commission है FCC जो है उसकी guidelines है यह क्यूंकि जब 10,000 feet आप उपर होंगे तो आप जब call भी लाएंगे तो आपका जो network मिलेगा वो बहुत सारे tower से bounce होगा जिसकी वज़े से जो ground पे use करने वाले जो phone जो ground पे जो सत्य पे use कर रहे हैं प्रित्वी पर उपर नहीं उड़े हो हैं जो धर्ती पर हैं वो phone यूज कर रहे हैं उनको network मिलने में या उनको call लगने में परिशानी होगी क्योंकि यहां से वो busy रहेंगे उपर से airplane से call लगेगी तो बहुत सारे tower पर bounce करगी इसलिए FCC नहीं चाहती कि आप airplane से call करें बहुत सारी वीडियो बनी है यूट्यूपर भी बताया गया है यह बात तो सिध्ध होगी है कि airplane में कोई interference नहीं होता यह पुरानी myth थी बहुत पुरानी तरी आजकल तो काफी advance होगे है phone की जो frequency होती है वो बिल्गुल भी interference क्रेट नहीं करती airplane से लेकिन नीचे ground पर रहने वाले लोगों के phone calls में interruption आ सकती है congestion आ सकती है network ने नहीं मिलेंगे इसलिए मना किया जाता है कि आप airplane में अपने phone का इस्तिमाल ना करें आशा करता हूँ आपको mobile phones के ये facts पसंद आयोंगे आपको कुछ नया जानने को जरूर मिला होगा और अगर मेरा चैनल कभी ये नहीं रहेगा तो उसके substitute में मैं महाँ पर चीज़े डालता रहूँगा मैं मिलता हूँ अपसे अगली वीडियो में thank you so much खुश रहिए सिखते रहिए and good bye हुअ पुश ढ republican ऌके रहिए सिखते